कि यह कहानी आपकी जिन्देगी में कही ना कही से किसी तरह से इंपक्ट करेगी यह कोई ordinary कहानी नहीं है इस कहानी के end में जो आपका feel होगा इसका जो message है वो आपको जब feel होगा तब आपकी समझ का level बढ़ जाएगा आपकी जिन्देगी की जो problems है जो अभी तो आपको problems लग रही है या कुछ ऐसा कि ये क्यों नहीं हो रहा है वो क्यों नहीं हो रहा है मेरे ही साथ क्यों हो रहे वगेरा ये सब आपको नहीं लगेगा ये स्टोरी है बगवान बुद्ध और ये बहुत ही गरीब लड़के की जो लड़का इतना गरीब था कि वो हर रोज कहीं न कहीं से खाने के लिए कुछ इकट्टा करता था बट हर रोज उसका खाना गएब हो जाता था एक दिन उससे पता चला कि एक चुआ उसका खाना चुराता है तो उसने उस चुए को पकड़ा और उससे पूछा कि तुझे पता है कि इतना गरीब हूँ फिर भी तु मेरा खाना चुराता है अगर तुझे चुराना ही है तो किसी अमीर आदमी का चुरा क्योंकि उससे उसको कुछ फरक नहीं पड़ेगा तो चूहा बोला कि तेरी किसमत में सिर्फ कुछ ही चीज़े लिखी है और तुझे वही मिलेगा बले तो कितनी ही कोशिश कर ले बले तो कितना ही कटा कर ले तो उन्हें अपने पास नहीं रख पाएगा ये चान का वो लड़का बहुत स्वाक हुआ कि ऐसा कैसा हो सकता है तो चुए ने का कि अगर तुझे जानना ही है कि तेरी किसमत में क्या लिखा है तो तुझे बगवान बूद के पास जाना पड़ेगा वही तुम्हें बचा सकते है कि तेरी किसमत में क्या है इसलिए वो लड़का बगवान बूद से मिलने के लिए जन्नी पर निकल पड़ा बहुत रात हो चुकी थी इसलिए रास्ते में उसने एक हवेली देखी और उसने गर वाले से एक रात इस्टे करने के लिए इजज़त मागी उसे इज़त मिल भी गई हवेली वालों ने लड़के से पुछा कि वो इतनी रात को कहा जा रहा है तो उसने कहा कि मैं बुद के पास जा रहा हूँ अपनी किस्मत के बारे में पुछने के लिए तो हवेली वालों ने कहा कि क्या तुम बगवान बुद से हमारा ये सवाल भी पुछोगे हमारी एक 16 साल के लड़की है जब बोल नहीं सकती है तो क्या करें जिससे इसकी आवाज लोट आए उस लड़के ने कहा कि मैं जरूर पुचूँगा आपका सवाल और उसने उनको ठैंक्स कहा और सुबह वहां से निकल पड़ा आगे रैसने में बहुत बड़े बड़े बर्फ के पहार थे वो बड़ी मुश्किल से एक पार पर चड़ा उसे वहां एक ज़ादूगर मिला उसने लड़के से पूचा कि वो कहा जा रहा है तो उसने कहा कि मैं बुद्ध के पास जा रहा हूँ अपनी किस्मत के बार में पुचने के लिए तो चड़ूगर ने कहा कि क्या तुम पगवार बुद्ध से मेरा ये सवाल पूचोगे मैं हजारों सालों से तपस्या कर रहा हूँ ताकि मैं सुअग जा सकूँ और मेरे नॉलेस्ट के सबसे अब तक तो मुझे सुअग में चले जाना चाहिए था तो मैं सुअग में चानी के लिए ऐसा क्या करूँ लड़के ने कहा ठीक है मैं आपका सवाल बुद्ध से जरूर पुचूगा उस चड़ूगर के पास एक छड़ी थी जिसके हेल्प से उसने उस लड़के को बर्फ के पहाड़ों से उस पार पहुचा दिया जब वो आगे बड़ा तो अब उसके सामने एक बहुत बड़ा चैलेंज था एक बहुत बड़ी नदी थी जो वो खुद पारने कर सकता था तब ही उसकी मुलाकत एक विसाल काई कचुए से हुई और कचुए उसे नदी पार करवाने के लिए रेड़ी हो गया फिर कचुए ने भी उससे पूछा वही सवाल कि तुम कहा जा रहे हो तो उसने कहा कि मैं बुद्ध के पास जा रहा हूँ अपनी किस्मत के बारे में जानने के लिए तो कचुए ने कहा कि क्या तुम बगवान बुद्ध से मेरा सवाल भी पूछोगे मैं पांसो सालों से ड्रागर बनने की ट्राइ कर रहा हूँ बट अभी तक बन नहीं पाया तो मैं क्या करू जिससे ड्रागर बन चाओ लड़के ने कहा ठीक है मैं अपका सवाल भी जरूर पूछूगा कचुए ने लड़के को अपनी पीट पर बैठाया और जदी के उस पार छोड़ दिया फाइनली लड़का बगवाल बुद्ध के पास पहुँच गया वह और बहुत सारे लोग थे बुद्ध ने कहा कि एक परसन के सिरफ तीन सवालों के ही जवाब दूगा लड़का एकदम सौख हो गया क्योंकि उसे तो चार सवाल पूछने थे वह सोतने लगा कि उसे कौन से तीन सवाल पूछने चाहिए उसने कचुए के बारे में सोचा कि कचुए पांसो सालों से ट्रेगर बनने की ट्राय कर रहा है और जदूगर तो एक हजार साल से सुरक में जाने की तपस्या कर रहा है और वो लड़की बिना बोले पूरी लाइफ कैसे जगुजा सकती है फिर उसने खुद के बारे में सोचा कि मैं तो सिर्फ एक गरीब भीकारी हूँ मैं तो भीक मांगकर अपनी जिन्दगी गुजार सकता हूँ पर कचुए जादुगर और लड़की की प्रावलम तो मेरे प्रावलमें से बहुत चता बड़ी है इसलिए उसने उनके तीन सवाल बुद्ध से पूछे बुद्ध ने जवाब दिया कि कचुए पांसो सालों से ड्रैगर बनने की ट्राय कर रहा है पर वो अपने कवच को छोड़ने के लिए तेयार नहीं है जब तक वो अपने कवच को नहीं छोड़ेगा तब तक वो ड्रैगर नहीं बन सकता और वो जादुगर 1000 साल से उस चड़ी को अपने पास रखे हुए है वो चड़ी उसे सुवग में जाने से रोक रही है अगर उसे सुवग में जाना है तो उस चड़ी को छोड़ना होगा और जब उस लड़की को उसका जीवन साथी मिल जाएगा तो वो लड़की बोलना सुरू कर देगी उस लड़के ने बगवान बुद्ध को थैंक्स बोला और वहां से रवाना हो गया वो दोबारा कचुए के पास गया और बोला कि बुद्ध ने कहा एकि तुम ड्रेगन बनना चाते हो तो तुम्हें कवच को छोड़ना होगा जैसे ही कचुए ने कवच उतारा तो उसकी अंदर कीमती मोती थे कचुए ने वो मोती उस लड़की को दे दिये और वो ड्रेगन बन गया उसके बाद लड़का उस जादोगर के पास गया और उसे कहा कि अगर तुम्हें सुरग जाना है तो तुम्हें चड़ी को छोड़ना होगा उसने चड़ी लड़के को दे दी और वो सुरग में चला गया उसके बाद वो उसी हवेली में किया जहां उसने रात इस्टे की थी जब वो वहां किया तो लड़की सामने आई और वो बोली उस रात को हमारी हवेली में तू भी आये थे न सो इस तरह उस लड़की को वेल्थ, पावर और एक ब्यूटिफुल लाइफ पार्टनर भी मिल गया लाइफ में कुछ पानी के लिए हमें कुछ देना पड़ता है जब जादुकर ने अपनी छड़ी लड़की को दे दी तब वो सुअग में जा पाया वैसे ही लाइफ में कुछ बहुत बढ़ा करने के लिए अपने कमफर्ट जोन से बाहर आना होता है पानी का जहाज सबसे ज़्यादा सेफ किनारे पर ही होता है पर जहाज किनारे के लिए नहीं बना है वो बीच समंदर में लहरों को चीरते हुए आगे बनने के लिए बना है इसलिए आपको लाइफ में कुछ बढ़ा कंड़ा हो तो आपको रिस्क लेनी ही पड़ेगी जैसे कचुए को ड्रेगन बनने के लिए अपने सुरक्सा कवज को छोनना पड़ा और अगर आपको ऐसा रखता है कि आपकी लाइफ की प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा बढ़ी है तो ज़रा एक नज़े डालिए उन लोगों पर जिनके पास रहने को गर नहीं खाने को रोटी नहीं कोई देख नहीं सकता कोई चल नहीं सकता कोई बोल नहीं सकता कि आपकी प्रॉब्लम उनकी प्रॉब्लम से बड़ी है कि आप जानते हैं कि हम खुद प्रॉब्लम में होते हुए भी दूसरों की प्रॉब्लम्स को सॉल करते है तो इसका result यह होता है कि हमारी problem अपने आप ही solve हो जाती है तो कुल मितर पर एक लाग subscribers कंप्लीट होने के पात मैं YouTube की तरह से silver play button award मिला है जो की आनाय में उसको बहुत time लग गया तो उसकी image मैंने Facebook और Instagram पर डाल दी थी उसी time जब वो आया था तो वो image अगर आपने ने देखिए तो यह रही आपके सामने है वैसा यह image मैंने उसी वक्त डाल दी थी तो अगर आपने मुझे Facebook और Instagram पर फॉलोव नहीं किया तो कर दीजिए और thank you so much दोस्तों आप सभी ने मिलकर जिस तरह से इतनी वीडियो शागे से आगे फैलाई है उसी की ही वज़े से कुल बित्र